जहीं साथियों आज सामको साथ वजे सिविल और मेकेनिकल वारियर्स का सुग लाइफ तो नहीं हो रहा बट यह वहुत ही प्रेमियम कंटेंट आप लोगों को रिकॉर्ड कर रहा हूं आप लोगों को भेज रहा हूं तो गाइज इस वीडियो की माद्यम से आप लोगों की एक्जामिनेसेंस पर कम से कम दो तीन नमबर बहुत ज़्यादा किलियर हो जाएंगे आए नान नेटोनियान और नेटोनियान फ्लूड का जो जन्रल एक्वेस्टन्स होता है वो आप समझने कोशिस करिए कम से कम दो नमबर का कुश्चन्स आता है पूरे कर्ब को आप समझ जाएंगे तो फ्लूड का एक सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट सिग्मेंट सिब्ल और मेकेनिकल इंजिनरिंग एस्परेंट्स पर योज पूलोगा किसी भी फ्लूड का हमारा जनरली कोश्चन्स होता है अगर पहली बात करें अगर न्यूटोनियन फ्लूड की बात कर लेते हैं तो न्यूटोनियन फ्लूड के लिए एन की वैलू 1 हो जाती है और टाव नाट की वैलू 0 हो जाती है जिसके लिए टाव इस करूडू क्या हो दो कटेगरी में होता है, एक हमारा time dependent होता है, दूसरा हमारा time independent, जिसकी viscosity हमारी समय पे निर्भर करती है, उसको हम time dependent बोर्थ है, जिसमें हमारे दो तरह के आते हैं, एक हमारा thixotropic आता है, एक हमारा rheopactic fluid आता है, जो कि यहां पे हमने दिखा दिया है, यह दिखेगा आपको rheop यह हमारा कर्व जो है, रियो पैक्टिक के लिए है, ऊपर वाला thixotropic, याद करने का ट्रिक है कि सबसे ऊपर है, तो हमारा thixotropic होगा, यह हमारा time dependent, thixotropic fluid में viscosity इंडेक्स जो होता है, एक से कम होता है, तिक कि किसी fluid की अगर viscosity घट रही है, और एक बात हमेशा याद रखेग viscosity का decrease होना बताता है कि N की value एक से कम होगी, तो viscosity decrease होगी, slope भी decrease होगा, और ऐसा fluid हमारा sear thinning fluid का रहाता है, इसका best example हमारा lipistic है, नेक्स हमारा rheo-pactic होता है, rheo-pactic में हमारा viscosity index जो होता है, एक से ज़ादा होता है, slope हमारा बढ़ता है, इसके लिए हमारा क्या होगा, viscosity index एक से जादा सुलोप हमारा बढ़ेगा तो विसकोसिती भी बढ़ेगा best example हमारा betonetic solution betonetic solutions इसके best example और फिर उसके बाद बीच बाद हमारा विंगम प्लास्टिक हो गया विंगम फ्लूट जिसको बोलते हैं विंगम फ्लूट में क्या होता है कि यहां पर देखिए time independent है यहां पर इसकी सुरुवात जो होती है origin से नहीं होती है, एक initial amount of stress से होता है, इसको initial shear stress बोलते हैं, यह हम threshold stress भी बोलता है, इसके लिए n की value एक होती है, slope हमारा इसका constant होता है, यह Newtonian इसलिए नहीं है कि इसमें initial shear stress होता है, इसका best example हमारा toothpaste होता है, tomato, ketchup और toothpaste होता है, और यह हमा हमारा quicksend होता है, जो time independent के गटेरियम आता है, जिसके लिए n की value एक से ज्यादा होती है, slope हमारा बढ़ता है, viscosity भी हमारी increase होती है, जिसका example quicksend, दलदल जिसको बलते हैं, चीनी और पानी के mixer को जब आप steering करते हैं, तो automatic उसकी viscosity हमारी क्या होती रहती है, बढ़ती रहती है, इसलिए यहाँ पर n की value एक से जाता, अपने आप में स्यानता सुचक जिसको हम viscosity index बोल रहे हैं, one of the premium हमारा information दे देता है, कि आपका यदी steering करने पर हमारी viscosity बढ़ती है, तो automatic, पतब गाढ़ा पन आता है, तो viscosity बढ़ेगी, अब फिर उसके बाद आएक हमारा सीडो प्लास् तो most of them मैंने कोशिस किया है कि examples भी with important significance parameter, तो पूरा का पूरा हमारा एक जो category होता है, किसी भी fluid का, तब आपको भी पता होना चीए दोस्तो, आपको भी fluid होता है, fluid हमारा देखिएगा, broadly अगर देखा जाए, तो दो category में divide किया जाता है, जो मैंने आप लोगों को बता दिया एक दिखिएगा भाई, इधर आपका Newtonian fluid आ जाता है, एक हमारा non, तो Newtonian fluid में आपको भी पता है, shear stress और velocity gradient का शुरुवात यहां से होती है, और एक हमारा non-Newtonian fluid, तो non-Newtonian में क्या होता है मैं आपको बता देखा हूँ, non-Newtonian में क्या होता है मैं पहरे बच्चे, कि non-Newtonian मे आपको, basically जो मैंने आपको बता है, जो Newton's के law of viscosity को follow नहीं करते हैं, अब इसमें हमारे कई तरह के होते हैं, हमने आपको proper बता दिया, एक हमारा time dependent होता है, और time dependent में हमारा thixotropic, और एक हमारा time independent, time independent, समझ रहे हैं, तो यह सारा हमने आपको बता दिया है, तो वीडियो हमारा क लोग बताईएगा, और मुझे उमीद है कि आपको यह concept समझ में आया होगा, examinations में या तो किसी भी suit की property पूछा जाता है, या इन में से आपको curve दिया होता है, लेटेस की आपको यह बताना हो कि भाई, यह बताओ, यह curve किसका है, shear stress versus velocity gradient का, तो भाई, आपने अगर यह curve पी बताया है, आज अचिलोब दिख्रीज हो रहा है, अजब जोब दिख्रीज हो रहा है, तो अब इस बात है लेटा, viscosity हमारी क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी, बिसकॉसिटी दिख्रीज हो जाएगी, अब एक से कम होना, मतलब यह shear thinning हो जाएगा, यह क्या हो examination में ऐसे आजा नहीं जी एक बात बताओ मेरे को ये बताओ कौन सा होगा तो यार इसको अगर मैं origin से मिलाओंगा random दो point दे करके तो मुझे ऐसा पता चल दा कि slope हमारा increase हो रहा है तो ये सारी चीज़े मेरे को रगता है कि जब slope इंक्रीज हो रहा है भईया मेरे विसकोसिटी फॉट हुआ यह हमारा सीर ठीकनी हो जाएगा कैसा भीठीकनीग हो जाएगा और यह हमारा एक डिएटन का इस तरीके से कोस्चन सा सकता जिसका हमारा स्चेनी और पानी के मिक्चर्स हो गया तो गाईज आज का कंसेप्ट आपको कैसा लगा आप लोग बताईएगा वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और दोस्तों एक बात आप लोग से सेर करनी है कि देखो लडाई अब युद अस्तर पे चवरी तो हम अपनी प्रिप्रेशन को ब्रेक नहीं कर स से बड़ी बात जो हमारा ससी का 2.0 बैच है फांडेशन बैच सिक्स हावर्स की टेक्निकल और नॉन टेक्निकल को वह मिल रहा है आपको दोस्तों को आपको जो आपको ज्वाइन करते समय लगाना है दोस्तों मैं आपको अगिन ज्यादा बड़ी बात नहीं बोजूंगा प वीडियो केमेंट सेक्शन में मैं आपको डिरेक्ट रिंग प्रवाइड कर रहा हूं दोस्तों थैंक्यू प्रीज अगर वीडियो अच्छा लगा तो दाइक करिएगा ज्वाइन करना नहीं करना यह आपका परसनल डिसीजन से बट सब लोग आज आओ मेरे साथ कनेक्ट हो